हेलो दोस्तों आज हम बात करेंगे Realme के सभी डिवाइसे इसके लिए सबसे इंपोर्टेंट अपडेट ColorOS 6 एंड एंडूड पाई के अपडेट के बारे में साथी साथ यहां पर काईज हम बात करेंगे Realme के डिवाइसे के लिए ColorOS 6 में एक इंपोर्टेंट फीचर यहां पर मिलने वाला जो कि होने वाला एप ड्रोवर का फीचर तो जो कि यहां पर Realme की तरफ से भी कंफर्म कर दिया गया है तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा ए सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस कर दीजिए क्योंकि आपको Realme के सभी डिवाइस के लिए लेटेस्ट कलर ओएस के इंपोर्मेशन इस चैनल पर सबसे पहले देखने को मिलती रहेंगी यहां पर काईज हम लाइन वाइस सभी टोपिक्स के बारे में बात करने वाल है कमाल का फीचर एंड बताऊंगा कैसे आप इसे यूज में ले सकते हैं तो सबसे पहले बात करेंगे के अपडेट के बारे में तो गाइस अभी रियल्मी में चल रहा है लेटेस्ट कलर ओएस 5.2 का अपडेट यहां पर रियल्मी के इन डिवाइस में सभी में कलर ओएस 5. अपडेट यहां पर रियल्मी के तरफ से रूल आउट कर दिया गया है जो की औरियो बेस्ट अपडेट है एंड मैं आपको बता दू जल्दी आपको अभी कलर ओएस 6 का भी अपडेट देखने को मिलने वाला है एंडूइड पाई के उपर बेस यहां पर कंफर्म किया है र जल्दी आपको इंडिया में रियल्मी के दिवासी के लिए मार्च से यहां पर स्टार्ट हो जाएगा कलर OS 6 का अपडेट मिलना और जहां तक मेरा मानना है रियल्मी ने बताया है मार्च से रूल आउट होना स्टार्ट होगा लेकिन guys हमेशा यहाँ पर Realme थोड़ा सा लेट कर देता है अब मेरे साब से April से आपको ColorOS 6 and Android Pie का अपडेट रोल आउट होना स्टार्ट हो जाएगा हो सकता है कि March की end से यहाँ पर स्टार्ट हो जाए और अगर मैं बात करूँ सबसे पहले ColorOS 6 plus Android Pie का अपडेट किन डिवाइसीस को यहाँ पर मिलने वाला है तो सबसे पहले जो अपडेट मिलेगा ColorOS 6 plus Android Pie का वो यहाँ पर Realme 2 pro plus Realme U1 के डिवाइसीस को यहाँ पर सबसे पहले देखने को मिलने वाला है एंड उसी के बाद यहां पर realme 1 एंड आपका realme C1 एंड आपका realme 2 जो यूज करते हैं उन यूजर्स को color OS 6 प्लस android pi का update यहां पर देखने को मिल जाएगा तो आप इसकी tension मत लिजे तो अप्रेल में कुछ devices को मिलेगा जैसे 2 devices को मिल गया उसके बाद माई last तक यहां पर realme के बाकी सभी devices को color OS 6 का update देखने को मिल जाएगा तो अप्रेल से लेकर माई के बीच में color OS 6 का update सभी realme devices के लिए android pi के साथ रोल आउट कर दिया जाएगा अभी बात करते हैं app drawer के बारे में तो realme इंडिया के तरफ से confirm कर दिया गया है कि realme के सभी devices में color OS 6 के update के साथ app drawer का feature भी देखने को मिल जाएगा और अगर हम बात करूँ update के मिलने के बाद app drawer के feature को आपको कैसे use करना है तो आप यहां पर देख सकते हैं एक छोटा सा icon आपको बीच में center में देखने को मिलेग उस पर आप जैसे ही click करोगे तो भी आप यहां पर सारी application आपको अंदर देखने को मिल जाएगी और यही से आप उन्हें control कर पाओगे और उपर search app का भी option देखने को मिलेगा color OS 6 के update के बाद जबकि guys पहले अगर हम बात करूँ color OS 5.2 में update में और उससे पहले आपको home screen पर ह आपको सारी app देखने को मिलती थी and home screen से ही आप उन्हें control कर सकते थे लेकिन app drawer के feature के बाद आपको सारी applications अंदर देखने को बिलेगी and आप वहीं से ही control कर पाओगे जैसे कि Samsung में आपको यह feature देखने को मिलता है तो guys ऐसे आपको app drawer के feature को use करना है मैंने just इसे यहां पर आपक आपको समझाने के लिए एक application को install करके आपको app drawer का feature यहां पर पता है तो guys I hope आपके color OS 6 plus android bike update के regarding जो भी आपके confusion थे वो यहां पर दूर हो गए होंगे and app drawer के feature के बारे में भी मैंने आपको पूरा यहां पर detail में समझा दिया है तो कोई भी confusion साथ से आपके दिमाग में नहीं बचेंगे अगर अभी भी कोई confusion है तो नीचे comment box में आप बता दीजिए साथ में और वीडियो को एक like करके चैनल को subscribe करके bell icon को जूरू से press कर दीजिए जो भी आपको question अगर है तो मैं Instagram पे message कर सकते हैं मैं आपको personally reply कर दूँगा thanks for watching guys आज का वीडियो देखने के लिए मिले नेक्ट वीडियो में तब तक लिए बाई बाई दोस्तों जैहीं जैबाराट टेक कियर